Hello students, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं खुशी भटनागर और Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जो प्रोवाइड करता है किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक बिल्कुल free education and quality education. Quality के साथ हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम अभी हमारी क्लासेस जो चल रही हैं वो चल रही हैं English Worksheet की, और जो बुक हम फॉलो कर रहे हैं वो है द Marigold. और हम आ गए हैं यूनिट एट के बी पार्ट में, जहाँ पे एक स्टोरी थी जिसका नाम था my silly sister. क्या नाम था? My silly sister. सो याद है आपने क्या पढ़ा था इस चैप्टर में, इस यूनिट में? <clears throat> हाँ, तो एक ब्रदर था और वो जो था वो अपनी सिस्टर से थोड़ा सा परेशान था, राइट right? हम भी होते हैं ना हमारे यंगर ब्रदर और सिस्टर से। तो ऑलरेडी हम ये पढ़ चुके हैं, हम एक छोटा सा रिकैप लेते हैं स्टोरी का कि क्या हुआ था कि वो अपनी छोटी सी जो सिस्टर है उसको बोलता था silly, you are very silly, और उसको बोलता था बहुत चाइल्डिश है, बहुत फुलिश है। Why? Because she is very small baby, right? तो स्मॉल बेबी कैसे, जो जो भी उनकी हरकतें रहती हैं वो स्मॉल बेबी जैसे रहती हैं, लाइक she ईट पेबल्स, उसको <clears throat> स्ट्रीट लाइट्स जो आपको तो पता है रोड्स पे एक लाइट्स होती हैं, और मून जो है वो अलग होता है, स्टार्स जो है वो अलग होते हैं, but she doesn't know the difference between the street lights and the brightening stars, उसको डिफरेंस ही नहीं पता होता। एंड she knows that कि क्या उसे पता होता है that father stay away with them? नहीं, उसे ऐसा लगता है कि पापा जो है वो आ गए, कभी उसका भाई उसको बेवकूफ़ बनाता है तो वो छोटा सा बेबी है तो वो सोचती है कि हाँ पापा आ गए, पापा आ गए, राइट। सो ये कुछ सिचुएशंस हैं जो हमें स्टोरी में देखने को मिली थी। And when her brother ask her to study, उसका ब्रदर बोलता है कि चलो पढ़ो, एबीसीडी लर्न करो, तो वो क्या करती है, she tears all the pages, वो सारे पेजेस फाड़ देती है, right, like a small baby. And <clears throat> जब वो उसको डांटता है, चिल्लाता है, तो वो क्या करती है, वो जोर जोर से हंसने लगती है, लाइक कि उसको बहुत मजा आ रहा है, उसको लग रहा है कुछ मजाक हो रहा है, ओके। बट वो कब बहुत क्वाइट हो जाती है, बहुत शांति से बैठ जाती है, when her brother becomes a master, okay. वो जब वो टीचर बन जाता है तो वो भी एकदम क्वाइट हो जाती है, चुपचाप शांति से उसकी बात सुनने लगती है, राइट। सो ये जो स्टोरी थी वो एक स्मॉल रिलेशन जो ब्रदर और सिस्टर का होता है ना उसके ऊपर थी, राइट। हम ऑलरेडी स्टोरी पढ़ चुके हैं before, but in the previous classes हम स्टोरी कर चुके हैं। आज हम करने वाले हैं Worksheet और उसी का टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चंस, यानी कि आज हम इस यूनिट से रिलेटेड जितने भी आपकी स्टोरी से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जो भी आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, वो सारे आज हम इस क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं <clears throat> with the very first exercise, objective answer type questions, जहां पे आपको सिर्फ वन वर्ड में आंसर देना है, ठीक है। तो जब भी ऑब्जेक्टिव आंसर टाइप क्वेश्चंस दिखे, so you only have to give answer in one word. कैसे आंसर दोगे? सिर्फ और सिर्फ वन वर्ड में, ओके।
तो you have to give in one word. और अगर वेरी शॉर्ट हो तो आपको एक एक लाइन में आंसर देना है, और शॉर्ट हो तो आपको थोड़ा सा और डिस्क्राइब करके देना है, ठीक है। तो <clears throat> पहले एक्सरसाइज क्या बोल रही है, read the following lines from the chapter and answer the questions that follow. Okay, so ये तरह की जो एक्सरसाइज होती है एग्जाम्स में बहुत बार हमसे पूछ लेते हैं। Okay, to check our mindset, इसकी प्रैक्टिस नहीं होती है, बस पूछ लेते हैं। सो वो वहाँ पे जाके आपको एग्जाम में कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम अभी प्रैक्टिस कर लेते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। When I open a book before her and ask her to learn ABC, she tears the pages and roars the, with a joy at nothing. Okay, so ये जो चैप्टर है इसमें उसी की दो लाइन है, बिल्कुल आपके चैप्टर दिया हुआ है ना, आपने चैप्टर पढ़ा अपने बुक से, उसी बुक में से हमने दो लाइन यहाँ लिख दी है कि क्या लिखा है, when I open a book before her, जैसे ही मैं बुक खोलता हूँ उसके सामने, and ask her to learn ABC, और उसको बोलता हूँ कि ABC लर्न करो, तो कौन बुक खोलता है, ब्रदर। ओके, और किसको बोलता है लर्न करने के लिए, अपनी स्मॉल सिस्टर को। And she tears the pages, कौन पेजेस को टीयर कर देती है, फाड़ देती है, the small sister, and roars with joy at nothing, और जोर जोर से खुश होने लगती है। ओके, सो अब हम इसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन वन क्या है, who is I in the above line. When I, ये आई कौन है, when I open a big book before, तो ये आई कौन है, brother. Okay, so this is brother. I किसके लिए है, ब्रदर के लिए है। What are A B C D called as, A B C D किसको कहा है, ए बी सी यानी कि ask her to learn A B C, यानी कि उसे बोल रहा है to learn something, okay, to study something. तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, what are A B C D called called as, to study something, मतलब वो चाह रहा था ब्रदर कि वो थोड़ा सा पढ़ाई कर ले, right. Okay, <clears throat> next, what does she do the do to the pages, pages के साथ क्या करती है, she tears all the pages. Okay, क्या करती है, she tears all the pages, she tears all the pages, ठीक है, she tears all the pages. तो यहाँ पे हमने जो भी दो लाइंस में से आंसर निकलते हैं वो निकल के यहाँ पे लिख लिया। सो इट्स वेरी सिंपल, आपको लाइंस पढ़नी है, लाइंस में ही आंसर है, बस आप क्वेश्चन रीड करो, क्वेश्चन को समझो व्हाट दे आर आस्किंग, और दोनों लाइंस में से आंसर्स निकाल लो। Okay, so this is done. Now we will move to the next exercise. Choose the correct option. अब आपको क्या करना है, करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। Okay, so the baby does not know the difference between, जो बेबी थी, जो बेबी सिस्टर थी, उसको डिफरेंस नहीं पता था। किन दो चीजों में डिफरेंस नहीं पता था, fire and ice, salt and sugar, street lights and the bright stars, and mother और फादर। किसमें डिफरेंस नहीं पता था? She doesn't know the difference between the street lights and the brighting stars, right? So option C जो है वो करेक्ट है।
Okay, <clears throat> next, the baby wants to catch the, baby जो थी उसे क्या कैच करने का मन करता था? स्टार्स को, मून को, मून्स एंड द स्टार्स को या बॉल को? क्या कैच करने का मन करता था? मून को कैच करने का मन करता था, राइट? वो सोचती थी मून ही एक बॉल है and she wants to catch that. Okay, so option B is right. Next, when the brother calls father, the baby thinks that, जैसे ही ब्रदर ऐसे झूठ मूठ में फादर करके बुलाता था, पापा करके बुलाता था, तो बेबी को क्या लगता था? Father is near, mother is near, donkey is near, everyone is stupid. क्या सोचती थी वो? Father is near. Option A is correct कि पापा लगता है आ गए। So she thinks like father is near. Okay, next question. Next question क्या है? When the brother shakes his head at the body in anger, the baby, जब उसका भाई उसको जोर से चिल्लाता था और अपना हेड जो है जोर जोर से चिल्लाते चिल्लाते उसको हिलाने लगता था, शेक करता था, तो बेबी को क्या लगता था? ऑल्सो शेक्स हर हेड, क्या वो भी उसके साथ शेक करने लगती थी अपने हेड को, या शेक्स हर होल बॉडी, या पूरी बॉडी शेक करने लगती थी, या क्राइज लाउडली, या जोर जोर से रोने लगती थी, या शी लाफ्स, या वो हंसने लगती थी। She laughs. Option D is correct, she laughs, right? Next, the baby sister puts dash in her mouth. वो क्या अपने मुंह में रख लेती थी? खेलते खेलते क्या खाने लगती थी? ब्रेड, पेबल्स, एप्पल्स और stars. Yes, pebbles. Option B is correct. Okay. Now next, when the baby sister tears the pages, she is, जैसे ही वो पेजेस फाड़ने लगती थी तो वो क्या करने लगती? She is angry, sad, happy और none of these. She is very happy. उसे ये करने में बहुत मजा आता था ऐसे पेजेस को फाड़ने में, राइट? तो she is happy. Okay, next, next है state true and false for the statements. तो यहाँ पे हमें क्या करना रहता है? सिंपली स्टेटमेंट को रीड करना है एंड उसको आइडेंटिफाई करना है कि वो स्टेटमेंट करेक्ट है या फिर रॉन्ग है। अगर करेक्ट है तो आपको टी फॉर ट्रू लिखना है, अगर गलत है, रॉन्ग है तो you have to write F for false. Okay, so let's read it. The baby is not silly. क्या बेबी सिली नहीं थी? सब बच्चे छोटे में सिली होते हैं थोड़े से, तो baby is silly. Okay, so this is <clears throat> false. The baby is not silly. No, baby is silly. The baby and her uh, brother play with pebbles. Yes, जो छोटा बेबी सिस्टर थी और ब्रदर थे वो दोनों साथ में किससे खेलते थे? पेबल्स से खेलते थे, तो ये ट्रू है। The brother takes a class with the monkeys. क्या ब्रदर मंकीज की क्लास लेता था? No, this is also false. The father lives with the baby. जो फादर थे वो क्या बेबी के साथ रहते थे? नहीं, फादर तो दूर रहते थे, राइट? हमने यही पढ़ा था, तो this is also false. <clears throat> The baby tears the pages and roars with a joy. Yes, जो बेबी रहती है वो सारे पेजेस फाड़ती है और फिर बहुत खुश होती है जॉय के साथ, तो this is true. Okay, so we are also done with this. Next, <clears throat> नेक्स्ट क्या है? Short type of questions. So here you have to read the question, understand the question and then answer the question. Okay? पहले हम रीड करेंगे, उसको समझेंगे और फिर उसका आंसर देंगे। चलो, <clears throat> so what do the baby and her brother play with? जो बेबी है एंड जो ब्रदर है वो दोनों साथ में किससे खेलते थे? They play with the pebbles, right? So answer कैसे लिखोगे? The baby and her brother play with play with pebbles, play with pebbles. ठीक है, simple answer. Now next question. Next question क्या है? Why does the brother open the book before the baby? जो बेबी थी उसके सामने ब्रदर जो था वो बुक ओपन क्यों करता था? So that she can learn something, right? So कैसे लिखोगे इसका answer? The brother, the brother opens the book before the baby so that she can learn A, B, C. Okay? So why does brother open the book before the baby? The brother opens the book before the baby so that she can learn A, B, C. वो क्यों ओपन करता था? So that she can learn A, B, C. Okay? चलो next question. Next question है, does the baby know that the father is away? Does the baby know that the father is away? क्या बेबी को पता था कि उसके फादर दूर रहते हैं? नो, बेबी को नहीं पता था। तो how you will write? No, baby does not know that that the father is away. Okay? No, baby doesn't know that the father is away. उसे नहीं पता था। Okay? Next. Next क्या है? What does the brother ask the baby to call him? जो ब्रदर था वो अपनी छोटी सिस्टर से क्या चाहता था कि उसे क्या बुलाए? दादा बुलाए, राइट? क्या चाहता था कि वो उसे दादा बुलाए। सो, कैसे लिखोगे answer? The brother, the brother <clears throat> wants the baby to call him Dada. Okay, to call him Dada. So, what does the brother ask the baby to call him? The brother wants the baby to call him Dada. Okay. Now next. Next is, what does the baby do with the pebbles? जो pebbles थे उनके साथ baby क्या करती थी? What does the baby do? The baby, the baby eats those pebbles. The baby eat those pebbles. Okay, so the baby जो थी वो छोटी सी बेबी वो क्या करती थी? Pebbles को खा लेती थी, right? Now we will move to the next question. Okay, so next question is, when does the baby laugh? जो छोटी सी बेबी सिस्टर थी वो कब हंसती थी? जब वो she tears the pages, right? She tears the pages and she laughs with the joy. Okay, so हम आंसर कैसे लिखेंगे? The baby laughs when she tears the pages. Tears the pages, right? She laughs with the joy. So the baby laughs when she tears the pages. Okay, now next. Next question is, who became the schoolmaster? Schoolmaster कौन बन जाता था? The brother became the schoolmaster. Okay, so how you will write the answer? The brother, the brother becomes, the brother becomes the schoolmaster. Okay, and she teaches there. At that time जो sister baby थी वो कैसे हो जाती थी? Very quiet. Okay, so the brother becomes the schoolmaster. Okay, so we are done with this. Now next exercise is, suppose you have two apples. Okay, suppose you have two apples with you. Will you eat them by yourself or you share with your friends? What will you do? So अगर आपके पास दो apples हैं, so आप क्या करोगे? खुद खा लोगे या you have to share with your friend? आपके पास कितने apples हैं? दो हैं। Okay, so दो apples हैं, दो apples हैं तो आप share कर सकते हो ना। Sharing is caring, so you always have to share. अगर एक apple भी होता तो you can share it half and half. Okay, so always share your food, always share your things. It's a good habit. Okay, so आप किस पे टिक करोगे? I will share them with my friends. Okay, next, next जो exercise है वो आपके लिए है, आपको करना है by yourself at your home.
What you do when nobody is around, tick mark and answer. अगर आप घर में हो या कहीं पर भी हो एंड nobody is around, कोई नहीं है घर में, so what you will do, will open the fridge and search something to eat and take out. Fridge खोलोगे, कुछ खाने का ढूंढोगे, खा लोगे, या फिर will call friends on phone, या फ्रेंड को फोन करोगे, या फिर will start playing with the toys, या अपने टॉयज के साथ खेलने लगोगे, या फिर will call friend on phone और अपने फ्रेंड को बुला के या तो उसके साथ खेलने चले जाओगे। So what you will do, आपके पास फोर ऑप्शंस हैं। सो आप क्या करोगे when you are alone at your home and nobody is around, so आप क्या करोगे वो आपको यहाँ पे टिक करना है। Okay, so with this we are done with the worksheet. Worksheet for text based questions. अभी हमने टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चंस करे हैं, यानी the questions related to your chapter. अब हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस, जहाँ पे हम करेंगे ग्रामर रिलेटेड एक्सरसाइज और brain power exercise. Okay, so मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में आप ही के फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। मैं करूंगी आपका इंतजार। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। टिल then अपना ख्याल रखें एंड स्टे ट्यून्ड।